नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका TGT PGT ART के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। मैं हूं Ambrish शुक्ला। सुबह के बज गए हैं आठ और कला प्रश्नोत्तरी लेकर के मैं हाजिर हूं। आज जो कला प्रश्नोत्तरी मैं आपको करवाने जा रहा हूं वो संबंधित है स्थापत्य कला और मूर्ति कला से। स्थापत्य कला प्लस मूर्ति कला से। अब ये तो आप जानते ही होंगे कि स्थापत्य कला होता क्या है, मूर्ति कला होता क्या है। अगर नहीं जानते हैं तो थोड़ा सा डिस्क्लेमर सुन लीजिए। स्थापत्य कला का मतलब होता है ऐसा चीज़ जिसे स्थापित एक जगह पर कर दिया जाए और फिर उसे हटा, हटाना वहाँ से आसान ना हो, इसीलिए उसको स्थापत्य कहा जाता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई घर बन रहा है, कोई महल बन रहा है, कोई मंदिर बन रहा है, तो क्या आप मंदिर को एक जगह बना करके दूसरी जगह हटा सकते हैं? नहीं हटा सकते हैं, क्योंकि वो एक बड़ी इमारत होती है, बहुत बड़ा एक स्ट्रक्चर होता है, उसको कहीं और आप मूव नहीं कर सकते। तो स्थापत्य का मतलब यही होता है कि जिसको स्थापित कर दिया जाए, और जो स्थापित है उससे आप कहीं हटा नहीं सकते इजीली। तो स्थापत्य कला में हर वह निर्माण जो एक बड़ा भव्य निर्माण हो, घर हो सकता है, किसी राजा का राजमहल हो सकता है, कोई मंदिर हो सकता है, कोई बड़ा सा दरवाज़ा हो सकता है, बड़ा सा गेट हो सकता है, ये सब स्थापत्य कला में आते हैं, ठीक है ना। वहीं जो मूर्ति कला है, आप जानते हैं कि मूर्ति कला क्या होती है। तो मूर्ति कला में क्या होता है कि पत्थरों को तराश करके मूर्ति बनाई जाती है, धातुओं की ढलाई करके मूर्ति बनाई जाती है, और कई माध्यम हैं मूर्ति बनाने के, कंक्रीट और सीमेंट से भी मूर्तियां बनाई जाती हैं। तो मूर्ति कला को यू कैन इजीली मूव, आप उसे कहीं भी हटा सकते हैं। तो स्थापत्य कला और मूर्ति कला में ये विशेष अंतर है। अब ये जो, अ, कला प्रश्नोत्तरी मैं स्टार्ट कर रहा हूँ स्थापत्य और मूर्ति को लेकर के, करीब डेढ़ सौ से दो सौ सवाल मैं इसमें करवाऊंगा, जो आपके टीजीटी एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, along with PGT and LT grade. तो ये हर परीक्षा में सवाल यहाँ से पूछे जाते हैं और कॉमन सवाल होते हैं, अ, अमूमन एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, बट कला में भी पूछे जाते हैं, तो इसे हम पूरा करेंगे। और मैं स्टार्ट करूँ इससे पहले आपको कुछ इन्फॉर्मेशन मैं दे दूँ कि, अ, प्राविधिक कला का टेस्ट चल रहा है, वो भी एकदम फ्री। तो यदि आपके कोई संपर्क में हों जो प्राविधिक कला से एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, तो उनको आप सजेस्ट कर सकते हैं कि वो हमारा फ्री टेस्ट ज्वाइन करें। इसके अलावा फ्री वीडियोस भी मैं दे रहा हूँ, क्लास वीडियोस भी दे रहा हूँ, तो उसको भी देखें। और उन सबके लिंक मैं इस, अ, जो अभी आप देख रहे हैं इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दूँगा, you can easily find out, ठीक है ना। तो चलिए अभी स्टार्ट करते हैं आज का कला प्रश्नोत्तरी और देखते हैं सवालों के जवाब क्या होंगे। और at last point not least, एक चीज़ मैं ऐड कर दूं कि जिन लोगों ने अभी तक टेस्ट ज्वाइन नहीं किया है, प्लीज़ ज्वाइन द टेस्ट, क्योंकि एग्ज़ाम जो हैं आपके अब बहुत दूर नहीं हैं। जैसे ही सरकार का फॉर्मेशन हो जाएगा, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री शपथ ले लेंगे, बहुत जल्द ही घोषणाएं होने वाली हैं वैकेंसी की।
तो वैकेंसी आए और उसके बाद में हम तैयारी में लगेंगे, ठीक बात नहीं। पहले से अपने आप को प्रिपेयर करिए। जिनकी तैयारी बेहतर है आप टेस्ट ज्वाइन कर लीजिए, और जिनकी तैयारी भी ठीक नहीं है, जो नए नए एकदम नए नवेले हैं कला में, वो पेड बैच ज्वाइन कर सकते हैं। और ये दोनों चीज़ ज्वाइन करने के लिए आप मुझे फ़ोन कर सकते हैं छियानबे सोलह बयासी छिहत्तर छियालीस पर। ये मेरा फ़ोन नंबर भी है और ये मेरा व्हाट्सएप नंबर भी है, तो आप मुझे फ़ोन कर सकते हैं या व्हाट्सएप कर सकते हैं। चलिए अब स्टार्ट करते हैं। आज का पहला सवाल देखते हैं। पशु आकृति युक्त मोहरें कहाँ पाई गई हैं? पशु आकृति युक्त मोहरें कहाँ पाई गई हैं? राजघाट, सारनाथ, नालंदा या मोहनजोदड़ो? तो ये बहुत ही ऑब्वियस सी बात है, सिंपल सा है। इसको आपने हड़प्पा सभ्यता में भी पढ़ा था, तो मोहनजोदड़ो से पशु आकृति युक्त मोहरें पाई गई हैं। प्रथम कांस्य प्रतिमा किसकी है? प्रथम कांस्य प्रतिमा किसकी है? देवता की है, पशु की है, योगी की है या नृत्यांगना की है? तो ये भी आपने पढ़ा है वही हड़प्पा सभ्यता वाले टॉपिक में कि नृत्यांगना का एक मूर्ति यानी कि एक नर्तकी की मूर्ति प्राप्त हुई थी कांस्य की। इसकी ऊंचाई कितनी है? इस बार सवाल पूछा गया था 2021 में, इसकी ऊंचाई आप लोग बताइए कि कितनी है, और ये सवाल आया भी था इस बार, ठीक है ना। और उम्मीद करता हूँ कि आप सबको पता होगा, कमेंट बॉक्स में लिख करके बताइए। प्रथम धातु निर्मित नर्तकी की मूर्ति प्राप्त हुई है, कहाँ से प्राप्त हुई है? तो ये ऑब्वियस सी बात है, मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई है। नर्तकी की मूर्ति किस माध्यम में बनी है? जो नर्तकी की मूर्ति प्राप्त हुई वो किस माध्यम में बनी है? पत्थर, टेराकोटा, लकड़ी या कांसा? तो ये किसमें बनी हुई? कांसा में बनी हुई है, धातु की मूर्ति है। प्रथम धातु की मूर्ति किस सभ्यता में प्राप्त होती है? वैदिक सभ्यता। ये बाद में आता है सिंधु घाटी सभ्यता के। वैदिक सभ्यता का स्टार्ट होता है पंद्रह बीसी, पंद्रह सौ बीसी के आसपास, और जो सिंधु सभ्यता है उससे पहले की सभ्यता है। और जो बाकी तीनों सभ्यताएं आपको दिख रही हैं, वैदिक के बाद में आपको मौर्य सभ्यता देखने को मिलेगी, उसके बाद में आपको सभ्यता देखने को मिलेगी, और सिंधु सभ्यता यहाँ पर सबसे प्राचीन है और यहाँ भी मूर्तियाँ देखने को मिली हैं। तो आप कह सकते हैं कि धातु की मूर्ति सबसे पहले सिंधु सभ्यता में देखने को मिली थी। हड़प्पा से प्राप्त नटराज की मूर्ति की ऊंचाई कितनी है? हड़प्पा से प्राप्त नटराज की मूर्ति की ऊंचाई कितनी है? तो ये तीन दशमलव सात या आठ इंच आप इसे कह सकते हैं, ठीक है ना। तो एक आठ इंच के आसपास आपको ये हड़प्पा सभ्यता से प्राप्त जो नटराज की मूर्ति है वो कितनी है? आठ सेंट, सॉरी, आठ इंच के आसपास है, ठीक है ना। <clears throat> आगे देखते हैं, मोहनजोदड़ो स्नानागार के पूर्व दिशा में स्तूप का निर्माण किस काल में हुआ है? मोहनजोदड़ो स्नानागार के पूर्व दिशा में स्तूप का निर्माण किस काल में हुआ है? अब जो स्तूप है ना वो भी किसमें आएगा? स्तूप भी आपका स्थापत्य कला में आएगा, तो उसको भी हम स्थापत्य कला में ही पढ़ेंगे। स्तूप क्या होता है? स्तूप एक ऐसा स्ट्रक्चर है जहाँ पर जो बौद्ध लोग हैं वो उसको पूजा करने जाते हैं, और पूजा करने का स्थान इसलिए है, जैसे पूजा करने के दो स्थान होते हैं बौद्ध धर्म में, एक तो चैत्य होता है, चैत्य में वो प्रे करते हैं, क्या करते हैं? प्रे, प्रार्थना करते हैं, जाकर के याद करते हैं, अब जो है कुछ उच्चारण करते हैं और देवता को याद करते हैं, यानी कि एक कह सकते हैं कि प्रे और भजन जैसा कुछ माहौल वहाँ पर होता है।
बट जो आपका स्तूप है, यहाँ पे क्या खास बात है कि जो बोधिसत्व हुए हैं, जो बोधिसत्व हुए हैं, उनकी जो अस्थियाँ हैं उनको रखा जाता है कहाँ पर? स्तूपा में। और वो एक तरीके से अपने बोधिसत्व का जो है वहाँ पर जाकर के परिक्रमा करते हैं और उन्हें आराधना करते हैं। तो इस पर, एक प्रकार से वो समाधि के रूप में होता है। जो समाधि का कॉन्सेप्ट आपको इस्लाम में देखने को मिलता है, कहीं कहीं पर सनातन धर्म में भी देखने को मिलता है। तो उस उस टाइप का कॉन्सेप्ट यहाँ पर आपको देखने को मिलता है स्तूपा में। तो ये भी बौद्ध धर्म से संबंधित है और ये स्थापत्य कला का एक प्रतीक है। तो मोहनजोदड़ो स्नानागार के पूर्व दिशा में स्तूप का निर्माण किस काल में हुआ है? ये बहुत ही सिंपल सा है, कुषाण काल में हुआ है। आगे देखते हैं, भाजा की गुफा स्थित है। भाजा की गुफा कहाँ स्थित है? क्वेश्चन नंबर आठ, और इसका सही जवाब क्या होगा? महाराष्ट्र में। भाजा की गुफा कहाँ स्थित है? महाराष्ट्र में स्थित है। होयसल मंदिर किस प्रदेश में स्थित है? होयसल मंदिर किस प्रदेश में स्थित है? बंगाल में, गुजरात में, महाराष्ट्र में या कर्नाटक में? सही उत्तर पता है तो फटाक से आप लोग बताइए, और अगर नहीं पता है तो नोट कर लीजिए, कर्नाटक में। कहाँ स्थित है? कर्नाटक में स्थित है। आगे देखेंगे, मोहनजोदड़ो से प्राप्त कांस्य नर्तकी किस काल में बनाई गई है? इसका कालखंड पूछा जा रहा है। तो क्वेश्चन नंबर दस, और इसका सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब होगा आपका पच्चीस सौ ईसा पूर्व, ठीक है ना, पच्चीस सौ ईसा पूर्व इसका सही जवाब होगा, क्योंकि जो आपकी हड़प्पा सभ्यता है वो देखने को ही मिलती है तेईस सौ पचास बीसी से लेकर के उन्नीस सौ पचास बीसी के बीच में। कई अलग अलग कालखंड इसमें बताए गए हैं, लेकिन जो सबसे ज़्यादा मान्यता प्राप्त खंड कालखंड है वो पच्चीस सौ ईसा पूर्व से लेकर के सत्रह सौ पचास के आसपास माना जाता है। तो जो मोहनजोदड़ो से प्राप्त कांस्य की नर्तकी की मूर्ति है कब बनी है? पच्चीस सौ ईसा पूर्व में बनी है। स्नानागार कहाँ स्थित है? स्नानागार भी, ये भी क्या है, एक स्थापत्य कला का प्रतीक है। मैंने कहा जो स्थापित हो जाए वही स्थापत्य कला है। लोथल से, मोहनजोदड़ो से, हड़प्पा से या कालीबंगा से। स्नानागार कहाँ से प्राप्त हुई थी याद करिए, मैंने पढ़ाया भी था हड़प्पा सभ्यता वाले टॉपिक में। तो ये मोहनजोदड़ो इसका सही जवाब हो जाएगा। विशाल अन्नागार का संबंध कहाँ से? विशाल अन्नागार भी क्या होगा, एक स्थापत्य कला का प्रतीक होगा। तो विशाल अन्नागार का संबंध किससे है? हेलेनिस्टिक युग से, मोहनजोदड़ो या स्ट्रक्शन या रोमन? तो मोहनजोदड़ो में आपने देखा था कि आपको एक विशाल अन्नागार प्राप्त होता है। एलोरा की बत्तीसवीं गुफा किस नाम से जानी जाती है? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और कई बार परीक्षा में पूछा भी गया है। तो इसको इंद्र सभा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? इंद्र सभा कहा जाता है। एलोरा प्रसिद्ध है किसके लिए? चित्रों के लिए, वस्त्र निर्माण के लिए, मूर्ति के लिए या दृश्य के लिए? बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। एलोरा किसके लिए प्रसिद्ध है? क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, उसका सही जवाब हो जाएगा मूर्ति के लिए। यहाँ पर जो है मूर्तियां प्राप्त हुई हैं उसके लिए प्रसिद्ध है। एलोरा में गुफाएं और शैलकृत मंदिर हैं किसके? बौद्धों के, बौद्ध और जैनों के, हिंदू और जैनों के, हिंदू बौद्ध और जैनों के। तो जो एलोरा की गुफा है यहाँ पर आपको सभी धर्म के जो है मंदिर देखने को मिलते हैं। तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, हिंदू, बौद्ध और जैन।
एलोरा की प्रसिद्धि का कारण क्या है? चित्रशैली, धार्मिक विषय वस्तु, लक्ष्मी मंदिर या कैलाश मंदिर? तो कैलाश मंदिर बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। तो ये है एलोरा की पहचान, कैलाश मंदिर, ठीक है ना, कैलाश मंदिर। एलोरा में कौन सा मंदिर एलोरा की जान कहा जाता है? तो एलोरा की जान है कैलाश मंदिर, ठीक है ना। एलोरा की जान क्या है? कैलाश मंदिर। ब्रह्मा विष्णु महेश की त्रिमूर्ति कहाँ स्थित है? ब्रह्मा विष्णु महेश की त्रिमूर्ति कहाँ स्थित है? तो ये है एलिफेंटा गुफा में। कहाँ है? एलिफेंटा गुफा में है। आगे देखते हैं, एलिफेंटा किस लिए प्रसिद्ध है? मंदिर के लिए, मूर्तियों के लिए, हाथियों के लिए, गुफाओं के लिए। किस लिए प्रसिद्ध है? तो ये प्रसिद्ध है अपनी मूर्तियों के लिए। किसके लिए? अपनी मूर्तियों के लिए। विख्यात महेश राक कट मूर्ति कहाँ स्थित है? विख्यात महेश राक कट मूर्ति कहाँ स्थित है? सारनाथ में, एलिफेंटा में, अमरावती में या सिगरिया में? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, इसका सही जवाब क्या है? एलिफेंटा, एलिफेंटा में स्थित है। भारतीय मंदिर निर्माण में शिखर का सर्वप्रथम प्रयोग किस मंदिर में मिलता है? शिखर का मतलब होता है जब टॉप देखते हैं जहाँ पर झंडे वगैरह लगे होते हैं ना, उसको शिखर बोलते हैं। तो भारतीय मंदिर निर्माण में शिखर का सर्वप्रथम प्रयोग किस मंदिर में देखने को मिलता है? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन और इसका सही जवाब होगा आपका ऑप्शन डी, देवगढ़ का दशावतार जो मंदिर है वहां पर सबसे पहले शिखर की अवधारणा देखने को मिलती है। गांधार कला शैली मुख्यतः है चित्र शैली है, स्थापत्य शैली है, मूर्ति शैली है या इनमें से कोई नहीं। तो गांधार और मथुरा ये दो प्रसिद्ध है, क्या है, मूर्ति शैलियां हैं और ये काफ़ी इंडिया में जो है इनका देखने को मिलता है गांधार शैली और इसके साथ साथ मथुरा शैली। और ये बहुत ही परिष्कृत शैली थी, गांधार शैली जो है बहुत ही परिष्कृत शैली थी। इसमें बहुत सारी मूर्तियां बनी हैं, खासकर बौद्ध धर्म से रिलेटेड मूर्तियां बहुत ज़्यादा बनी हैं इसमें, ठीक है ना। तो इस, इसका सही जवाब क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन सी सही हो जाएगा, मूर्ति कला। मंदिर निर्माण कला का जन्म हुआ गुप्त काल में, मौर्य काल में, मुगल काल में या शुंग काल में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री और इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए, गुप्त काल में। अब आप ऐसा कहेंगे कि मंदिर का निर्माण क्या उससे पहले नहीं होते थे? यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि जो मंदिर है वो भक्ति की अवधारणा, किसका? भक्ति की अवधारणा है। और जो भक्ति की अवधारणा है ना वो गुप्त, गुप्त काल के आसपास ही डेवलप होती है। उससे पहले क्या था कि जो ईश्वर का रूप है वो एक था, यूनिफॉर्म था, और इसके अलावा क्या था कि लोग एक तरीके से देवताओं को देख करके पूजा नहीं करते थे। जैसे सनातन धर्म में क्या था कि वैदिक उच्चारण होते थे। जब जैन और बौद्ध नए पंथ के रूप में आए तो उन्होंने देवताओं का बहुत सारा खंडन कर दिया। वो किसमें बात करते थे? मानवता, मानववाद में बात करते थे। और उन्होंने जो गरीब इंसान हैं, जो कम पढ़े लिखे लोग हैं, उनकी बात की। तो हुआ क्या कि जो धर्म है ना, वो एक तरीके से मानव कल्याण का विषय था। धर्म क्या था? मानव कल्याण का विषय था। और ये यह लौकिक बहुत ज़्यादा था, परलौकिक कम था। लेकिन जैसे जैसे समय बीता तो धर्म जो है वो परलौकिक होने लगे। और जब परलौकिक होने लगे तो ऐसा बात हुआ कि ऊपर कोई देवता हैं, उनका एक अलग से शक्ति है, तो उनके मंदिर बना करके पूजा करने का प्रयास जो है स्टार्ट किया गया। और ये सब स्टार्ट होता है गुप्त काल के आसपास में। तो जब मंदिर बनेंगे या मूर्तियाँ बनेंगी वो आपको गुप्त काल के आसपास ही मिलती हुई बनेंगी। इतिहास ज़्यादा हो जाएगा नहीं तो मैं पूरा आपको समझाता कि कैसे जो है एक तरीके से पूजा स्टार्ट होता है भारत में और गुप्त काल में मंदिर बहुत बड़े लेवल पर बनने लगते हैं। और इस शुरुआत कहीं ना कहीं होता है बौद्ध से। जब बौद्ध धर्म टूट गया हीनयान और महायान में, तो जो महायान शाखा थी वो बुद्ध को देवता मानते थे और सबसे पहले उन्होंने ही मूर्तियाँ और मंदिर बनाने स्टार्ट किए। हालाँकि जो बौद्ध धर्म का हीनयान शाखा है वो मानता था कि बुद्ध एक शिक्षक थे, वो कोई देवता नहीं थे। और वहाँ से बहुत ही बड़े लेवल पर और उसको काउंटर करने के लिए फिर सनातन धर्म में बहुत सारे मंदिर बनाए गए, बहुत सारे देवताओं की मूर्तियाँ बनाई गई। उदयगिरी और खंडगिरी की गुफाएँ किस काल की हैं? उदयगिरी और खंडगिरी की गुफाएँ किस काल की? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर और इसका सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, शुंग काल की है। उदयगिरी और खंडगिरी की गुफाएँ किस काल की हैं? शुंग काल की हैं। दिल्ली का लाल किला किसके पुत्र द्वारा बनवाया गया था? अब लाल किला बनवाया किसने था ये सवाल पूछा जा रहा है, लेकिन घुमा के पूछा जा रहा है कि किसके पुत्र द्वारा बनवाया गया था। तो ये बहुत ही सिंपल है, क्योंकि बनवाया किसने था? शाहजहां ने बनवाया था। लाल किला किसने बनवाया? शाहजहां ने बनवाया। अब शाहजहां किसका लड़का है? शाहजहां जहांगीर का लड़का है, तो ऑप्शन इसमें बी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस का ऑप्शन बी सही हो जाएगा। हुमायूं का मकबरा कहाँ स्थित है? दिल्ली में, मुंबई में, आगरा में या फतेहपुर सीकरी में? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स का ऑप्शन ये सही है, हुमायूं का मकबरा दिल्ली में स्थित है। बुलंद दरवाजे का निर्माण किस शासक ने करवाया था? बुलंद दरवाजे का निर्माण किसने करवाया था? तो ये करवाया था अकबर ने। किसने? अकबर ने बुलंद दरवाजे का निर्माण करवाया था, ठीक है ना। आगे देखते हैं, एरंड से प्राप्त वाराह नामक मूर्ति के निर्माता कौन है? एरंड से प्राप्त वाराह नामक मूर्ति के निर्माता कौन है? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, इसका ऑप्शन सही हो जाएगा डी, धन्य विष्णु। सर्वाधिक सोने के सिक्के जारी किए मौर्यों ने, सातवाहनों ने, यूनानियों ने या गुप्तों ने? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन और इसका सही आंसर हो जाएगा गुप्तों ने। ईंट से निर्मित विश्व की सबसे ऊँची मीनार कहाँ है या कौन सी है? ईंट से निर्मित विश्व की सबसे ऊँची मीनार एफिल टावर है, कुतुब मीनार है, कि अलाई दरवाजा है, कि इनमें से कोई नहीं है? क्वेश्चन नंबर थर्टी और इसका सही जवाब हो जाएगा आपका कुतुब मीनार, जिसका निर्माण कुतुबुद्दीन ऐबक, उसके बाद में इल्तुतमिश ने करवाया, फिर खिलजियों ने भी उसमें कई सारे काम करवाए थे, तो एक लंबा पीरियड है उसको बनाने का, लेकिन स्टार्ट किसने किया था? कुतुबुद्दीन ऐबक ने।
वृषभ स्तंभ मिलता है कहाँ पर? वाराणसी में, रामनगर में, रामपुरवा में या गया में? क्वेश्चन नंबर थर्टी वन और इसका सही आंसर हो जाएगा रामपुरवा। मृगनयनी महल कहाँ स्थित है? मृगनयनी महल महल कहाँ स्थित है? क्वेश्चन नंबर थर्टी टू और इसका सही आंसर आपका हो जाएगा ग्वालियर। तो मृगनयनी महल कहाँ है? ग्वालियर, ग्वालियर में है। हनिवा टेराकोटा किस देश से संबंधित है? तो ये किससे संबंधित है? जापान से संबंधित है। शेरशाह सूरी का मकबरा कहाँ है? ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा गया है, मतलब उतनी बार पूछा गया जितनी बार मिथाइल आइसोसाइनाइड परीक्षाओं में नहीं पूछा गया है। शेरशाह का मकबरा कहाँ स्थित है? कलकत्ता में, मध्य प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में या सासाराम में? क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर और इसका ऑप्शन सही है सी, यानी कि सासाराम में। विवेकानंद रॉक टेम्पल कहाँ स्थित है? विवेकानंद रॉक टेम्पल कहाँ? चंडीगढ़ में, मध्य प्रदेश में, कन्याकुमारी में या कोलकाता में? क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव और इसका सही आंसर हो जाएगा कन्याकुमारी। द्रौपदी रथ मंदिर कहाँ स्थित है? द्रौपदी रथ मंदिर कहाँ है? एलोरा में, कोणार्क में, हम्पी में या महाबलीपुरम में? क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स और इसका सही आंसर हो जाएगा महाबलीपुरम में। महाबलीपुरम में एक ग्रुप ऑफ रथ मंदिर आपको देखने को मिलता है, ठीक है ना। तो महाबलीपुरम में कई रथ मंदिर आपको देखने को मिलते हैं। देवगढ़ का दशावतार मंदिर निम्न में से किस नगर के समीप है? देवगढ़ का दशावतार मंदिर किसके समीप है? आगरा, दिल्ली, ललितपुर या कर्नाटक? तो क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स और इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ललितपुर। गोल गुंबद कहाँ स्थित है? गोल गुंबद कहाँ स्थित है? सहारनपुर, गोलकुंडा या फतेहपुर या बीजापुर कहाँ स्थित है? क्वेश्चन नंबर थर्टी एट और इसका सही आंसर हो जाएगा आपका बीजापुर। गोल गोल गुंबद कहाँ है? बीजापुर में है। देवगढ़ के दशावतार मंदिर का निर्माण काल है। देवगढ़ के दशावतार मंदिर का निर्माण काल क्या है? पांचवीं शताब्दी, आठवीं शताब्दी, सातवीं शताब्दी या दसवीं शताब्दी? तो ये बहुत ही सिंपल है, इसका सही जवाब क्या होगा? क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है, उसका सही जवाब हो जाएगा आपका पांचवीं शताब्दी। निम्न में से कौन सा मंदिर कानपुर में स्थित है? कोणार्क, भीतरगांव, सास बहू मंदिर या इनमें से कोई नहीं? तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा भीतरगांव। तो इस प्रकार आज हमने चालीस प्रश्न आपको करवाए स्थापत्य एवं मूर्तिकला से। ये सिलसिला जारी रहेगा जब तक हम कर नहीं, लेकिन करीब दो सौ प्रश्न हमें करवाने हैं स्थापत्य कला में और मूर्ति कला में। तो दो तीन चार वीडियो में ही ये कवर हो जाएंगे। तो जिन लोगों ने अभी तक भी लाइक नहीं किया है, अरे अब तो कर दो, मतलब कहना पड़ता है लाइक करने के लिए। प्लीज़ आप लाइक करेंगे तो मेरा मोटिवेशन बढ़ेगा और उसके बाद में कंटेंट और बेहतर आपके सामने आएंगे। तो प्लीज़ लाइक शेयर और जो नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि जो नए वीडियो हैं उनका नोटिफिकेशन उन्हें फटाफट मिलता रहे। प्राविधिक कला की क्लास आज भी मिलेगी, आज भी उसका टेस्ट होगा। तो जिन लोगों ने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है प्लीज़ ज्वाइन करिए। और अगर आपने प्राविधिक कला करके रखा है, आपके कोई साथी बाराती दोस्त यार कर रहे हैं तो उनको भी शेयर कर दीजिए।
इसके अलावा जो टेस्ट अभी नहीं ज्वाइन किए हैं या पेड बैच ज्वाइन करना चाहते हैं वो मुझे फ़ोन कर सकते हैं छियानवे सोलह बयासी छिहत्तर छियालीस पर सारी जानकारी ले सकते हैं। तो मिलते हैं कल की कला प्रश्नोत्तरी में, तब तक आप अपने घर में खुशियाँ मनाइए। होली है, आप सबको अग्रिम शुभकामनाएं, होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं, आपका होली बहुत ही बेहतर हो। तो मिलते हैं कल, और कल भी हम करेंगे, कल होली है तो कला प्रश्नोत्तरी मैं करवाऊंगा, आप सुबह सुबह देख लेना। उसके बाद में दिन भर होली खेलना कोई दिक्कत नहीं है, और परसों भी हम कला प्रश्नोत्तरी करेंगे, पढ़ाई के साथ कोई खिलवाड़ नहीं। तो मिलते हैं कल, बहुत बहुत धन्यवाद।